गांठ को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। गांठ को इंग्लिश में आप नोट या knob कह सकते हैं, के एन ओ टी नोट या के एन ओ बी knob, दोनों में ही के साइलेंट होता है। इसके अलावा जो शरीर में कोई गांठ हो जाती है या किसी अंग में कोई गांठ हो जाती है तो उसको इंग्लिश में Cyst कहा जाता है, सी वाई एस टी Cyst. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने जूतों के फीतों में एक गांठ बांध दी ताकि वे खुले न रहें, तो आप कह सकते हैं I tied a knot in the shoelaces to keep them from coming undone. I tied a knot in the shoelaces to keep them from coming undone. या अगर आप ये कहना चाहें कि डोरी में एक गांठ थी जिससे खोलना मुश्किल हो रहा था, तो आप कह सकते हैं there was a knot in the string making it difficult to unravel.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।